नमस्ते, Overview में आपका स्वागत है। तीन विषय, कब होगी विपक्षी एकता? दूसरा, बाबा रामदेव के सुर क्यों बदले? तीसरा, कितने आजाद गुलाम नबी आजाद। तो सबसे पहले बात कर लें कब होगी विपक्षी एकता, लेकिन उससे पहले आपसे आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। आपकी मेंबरशिप ले लेने से हर महीने एक छोटी रकम आपको हमें देनी होगी, लेकिन आपके सहयोग से हमें चैनल चलाने में बहुत आसानी हो जाती है। अगर आप हर महीने का कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो वन टाइम एक मुश्त भी हमारी आर्थिक मदद कर सकते हैं। तो सबसे पहले कब होगी विपक्षी एकता? देखिए, नीतीश जी अभी एक दो महीना पहले एनडी बीजेपी का साथ छोड़ के बिहार में उन्होंने तेजस्वी यादव जी के साथ मिलके आरजेडी और कांग्रेस, कम्युनिस्ट और सारे लोगों को एक साथ करके सात पार्टियों का फ्रंट बना के बिहार में सरकार वापस बना ली। ऐसा भी कहा जा रहा है कि नीतीश जी बहुत कीन नहीं थे चीफ मिनिस्टर बनने के लिए, लेकिन ये लगा कि वो अभी जिस जो हालात हैं बिहार के और देश के, उसमें वही बेस्ट बेट है उस रोल को निभाने के लिए। नीतीश जी के चीफ मिनिस्टर बनने के बाद उनकी पार्टी और उनका जो सहयोगी दल हैं जिनके साथ वो आरजेडी, ये सबका ये मानना है कि अब उनको एक राष्ट्रीय राजनीति में एक लार्जर रोल प्ले करना है। एक चीज़ इसमें कोई दो राय नहीं है कि नीतीश जी की जो भूमिका है वो सारे देश के अलग-अलग जो दल हैं उनमें एक एक सेतु का एक, एक ब्रिज टाइप एक काम उनके बीच, और खास करके जो बिगेस्ट ऑपोजिशन पार्टी है in terms of vote, in terms of MP, Congress के बीच वो एक उस सेतु का काम कर रहे हैं। रविवार को हरियाणा में इंडियन नेशनल लोकदल जो आईएनएलडी कहलाती है, उसके इनिशिएटिव पर चौधरी देवीलाल जी के जन्मदिन पर एक बड़ी रैली बुलाई गई। उस रैली में करीब तेईस पार्टियों ने शिरकत की। जो पार्टी खुद उनके बड़े नेता नहीं आ पाए उन्होंने अपने रिप्रेजेंटेटिव भेजे, आ, लेकिन शरद पवार साहब वहां खुद उपस्थित थे, प्रकाश सिंह बादल उपस्थित थे, nitish kumar थे ही, lalu yadav नहीं थे, तेजस्वी यादव थे, और फिर लेफ्ट के, के सारे बड़े नेता थे। ये जो रैली हुई चौधरी देवीलाल की बर्थडे वाले दिन, उसमें मूल प्रयास जो ओरिजिनली रैली के आयोजकों का था वो था एक नॉन बीजेपी नॉन कांग्रेस, जिसको कहते हैं थर्ड फ्रंट जो बोला जाता था, उस थर्ड फ्रंट को बनाने की। कांग्रेस को इस रैली में निमंत्रण भी नहीं दिया गया था। लेकिन सेम डे, उसी दिन रविवार में ये, ये रैली करने के बाद नीतीश जी और लालू जी, लालू इसी के लिए उड़ के आए पटना से दिल्ली, ये दोनों लोगों ने जाके सोनिया गांधी जी से मुलाकात की। सोनिया गांधी जी से मुलाकात करने के बाद नीतीश जी का फिर एक बयान आया और उन्होंने बहुत स्पष्ट किया कि जो भी ये विपक्ष का जो फ्रंट बन रहा है या जो भी बीजेपी के विरोध में जो जो भी मोर्चा तैयार हो रहा है, उसमें कांग्रेस का एक अहम रोल है। इसको उन्होंने बार बार इंगित किया है। अब बेसिक इशू ये है कि क्षेत्रीय दल जो हैं, वो नेशनल पॉलिटिक्स, राष्ट्रीय लेवल पे अपना क्या रोल देखते हैं? क्योंकि एक चीज़ बार बार कही जा रही है कि भाई ममता दीदी भी पीएम बनना चाहती हैं, नीतीश जी भी पीएम बनना चाहते हैं, केसीआर भी पीएम बनना चाहते हैं, और इसमें कोई बुराई भी नहीं है। अगर कोई कोई नेता है, सार्वजनिक जीवन में है, चीफ मिनिस्टर है, तो उसको पूरा हक है। लेकिन अगर सारे क्षेत्र, और यही सबसे बड़ा जो जो बीजेपी को जो लगता है कि भाई देखिए सब लोग इतने पीएम लोग बनना चाहते हैं, तो फिर ये विपक्ष की जो एक बोला है साझा मिनिमम प्रोग्राम कैसे होगा, ये सब लोग एक एक फ्रंट पे कैसे इकट्ठा होंगे। मैं इसको थोड़ा दूसरे ढंग से देखता हूं, क्योंकि ये नीतीश जी भी शायद इसी दिशा में काम कर रहे हैं। देखना यह है कि जो भी क्षेत्रीय दल इस उसमें आते हैं तो बिना प्राइम मिनिस्टर बने भी तो अपने राज्य का बेहतर भला कर सकते हैं। मैं एक सिर्फ एग्जाम्पल आपको याद दिला दूं, लालू यादव जी बतौर आरजेडी, नीतीश जी बतौर जेडीयू या समता पार्टी, ममता जी एज तृणमूल कांग्रेस, ये सब लोग रेल मंत्री रहे हैं और अपने रेल मंत्री के कार्यकाल में, और रामविलास पासवान भी एक समय में, इन लोगों ने अपने क्षेत्र में, अपने राज्य में जरूर रेलवे का कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा किया है, जो आज भी वहाँ के लोग अगर आप जाइए, चाहे वो कारखाना हो, चाहे नंबर ऑफ रेल्स हो, ऐसा होना चाहिए नहीं होना चाहिए वो एक अलग डिबेट है, लेकिन इस तरह के भी एक्स्ट्रा आपको मिलते हैं। जॉर्ज फर्नांडिस डिफेंस मिनिस्टर हुए तो बिहार में ले जाके कारखाना लगाना। तो एक चीज तो ये है, देखिए बीजेपी का एजेंडा बार बार यह है कि वो एक बात कहती है TINA factor, there is no alternative, मतलब मोदी जी का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। और इस समय विपक्ष को क्या एक कि ये मेरा पीएम कैंडिडेट है, ये कितना जरूरी है, क्योंकि यूनियन ऑफ स्टेट की परिकल्पना है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ये तो राज्यों से बन के स्टेट बन रहा है, और आइडियली जो बिल्कुल गांधी का जो स्वराज कह लीजिए और स्वराज्य कह लीजिए और गांधी का जो भी परिकल्पना थी, उसमें पंचायत राज अगर अपने आप ठीक से फंक्शन करने लगे तो बहुत कुछ काम जो गांव के लेवल पे और क्षेत्रीय लेवल पे हो जाते हैं, उनको सरकार की तरफ मुंह देखने की बहुत जरूरत भी नहीं पड़ेगी। अब इस बीच क्या हो रहा है, कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra का पहला स्पीड ब्रेकर बहुत अच्छे से चल रही थी, चालू हुई थी, बिल्कुल लोग कह रहे थे वाह वाह और सब जगह अच्छा लग रहा था, कांग्रेस नैरेटिव में आ गई थी, बीजेपी की बौखलाहट हो गई थी, लेकिन पहला स्पीड ब्रेकर इस कांग्रेस यात्रा के बाद कांग्रेस राजस्थान में उसको पहला स्पीड ब्रेकर मिला है। क्योंकि एक चीज अभी बहुत स्पष्ट होती जा रही है और वो मेरे ख्याल में अगले एक दो दिन में स्पष्ट हो जाएगी, राजस्थान में जो स्थितियां बन रही हैं उससे ये बहुत क्लियर हो जाएगा कि गांधी परिवार कांग्रेस को सही में क्या लोकतांत्रिक ढंग से या एक नए प्रेसिडेंट के तहत चलाने की कोशिश कर रहा है, या मन में अभी भी ख्वाहिश रिमोट कंट्रोल पीछे से उसको, उस प्रेसिडेंट को या जो भी व्यक्ति है उसको कंट्रोल करने की है। क्योंकि अगर राजस्थान में वहाँ के विधायक दल के नेता अगर किसी नेता को चुनने की इच्छा रखते हैं तो यहाँ से बार बार सेंट्रल लीडरशिप का ये कहना कि नहीं, आप ये रेजोल्यूशन पास करिए कि नेता चुनने का अधिकार कांग्रेस प्रेसिडेंट को दे दिया जाए। ये कुछ अजीब सी बात है कि देखिए, कांग्रेस की भारत यात्रा से जो हो रहा है, लोगों का कनेक्ट हो रहे हैं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। और कांग्रेस के प्रेसिडेंट के इलेक्शन के बाद जो भी प्रेसिडेंट होता है, कांग्रेस की एक लॉन्ग टर्म जो दिशा होगी, नीति होगी, उसको वो डिसाइड करेगा। मुझे ऐसा लगता है कि जो विपक्षी एकता की हम लोग जब बात कर रहे हैं 2018 में दो विधानसभा के इलेक्शन है, गुजरात और हिमाचल प्रदेश। अब से करीब तीन महीने, मोटे तौर पे 90 दिन, बानवे दिन, 90, 92, 93 डेज बचे हैं। इससे पहले कुछ मुझे नहीं लगता है कुछ कॉन्क्रीट हो पाएगा, क्योंकि इन दोनों राज्यों में कांग्रेस तो है ही, और कांग्रेस मतलब को उम्मीद है कि वो शायद कहीं कम से कम हिमाचल में तो उसके हाथ में सत्ता आ जाए, लेकिन आम आदमी पार्टी भी पूरी तैयारी के साथ इन दोनों राज्यों में चुनाव लड़ रही है। अब इलेक्शन के बाद ही ये आम आदमी पार्टी और कांग्रेस को अपनी अपनी ताकत का एहसास हो जाएगा। जैसे आम आदमी पार्टी पंजाब और दिल्ली में जितनी ताकतवर है, लेकिन उसी तरह से अभी हाल के इलेक्शन में जो उत्तराखंड या गोवा में उसका जो परफॉर्मेंस था, वहां वो मतलब कुछ भी नहीं था। तो अगर उस तरह की स्थिति गुजरात या हिमाचल प्रदेश में होती है, उसके बाद ये जो इक्वेशन है ना कि किसको कितनी सीट, कौन कितना, कौन बड़ा, कौन छोटा, कौन कहाँ, कौन क्या एडजस्ट होगा, ये मुझे लगता है गुजरात और हिमाचल प्रदेश के इलेक्शन के बाद ही होगा। क्योंकि अदरवाइज अगर आप देखिए तो चीजें आसान हैं जिसपे शायद nitish kumar जी काम कर रहे हैं। भाई सेंटर में कांग्रेस को आपको बड़ा रोल देना होगा, कोई ये जरूरी नहीं प्राइम मिनिस्टर के बाद उनको बड़ा रोल देना होगा अगर वो सबसे बड़ी पार्टी है। और स्टेट में, जिस स्टेट में जो पार्टी स्ट्रांग है उसका ज़्यादा अहम और बड़ा रोल हो जाएगा। तो हालांकि बात कहने में जितनी आसान है, करने में शायद उतनी ही मुश्किल हो। अब दूसरी बात, ये बाबा रामदेव के सुर क्यों बदले? अभी सब लोगों को एक आश्चर्य हुआ जब बाबा रामदेव एकदम से कुछ विपक्ष की बोली बोलने लगे और खास करके कांग्रेस की बोली बोलने लगे। मैं उस पर आऊं उससे पहले जरा बाबा रामदेव का जो लाला रामदेव तक का सफर है उस पर एक जल्दी से एक नजर, क्योंकि जो इन्होंने कहा है उस कंटेक्स्ट में ये समझना जरूरी है। जो बाबा रामदेव थे, अभी लाला रामदेव पूरी तरह से नहीं हुए थे, उस समय तक बार-बार बाबा रामदेव कांग्रेस पर आरोप लगाते थे कि भाई काला धन इनके उसमें जा रहा है, और फिर वो सजेशन भी देते थे, उनके पास ये भी थे कि भाई नोटबंदी कर दीजिए, बड़े नोटों को बंद करिए और इससे काला धन वो होगा। और वो नोटबंदी हालांकि कांग्रेस ने तो ने तो नहीं की, लेकिन मोदी जी ने वो नोटबंदी की और उस नोटबंदी का उल्टा इफेक्ट हो गया। ना काला धन आया ना कुछ आया, लेकिन लोगों के रोजगार गए, लोगों को बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ा। ये जो बाबा रामदेव थे, एक समय इनको राजनीति में भी आने का वो था, इन्होंने पूरा बताया था कि कैसे कैसे सब जगह लड़ेंगे, ये बिल्कुल उस मूड में थे और अगर आपको याद हो। और उस समय एक रामलीला मैदान में अन्ना आंदोलन के बाद इन्होंने भी एक रैली बुलाई थी, हालांकि बाद में उसका अंत में इनको महिलाओं के कपड़े सलवार कुर्ता पहन के भागना पड़ा, वो अलग एक बात है, हालांकि पकड़ भी लिए गए। लेकिन ये बाबा रामदेव एक बेहतरीन योग शिक्षक थे, इसमें कहीं कोई राय नहीं है। लेकिन अब धीरे धीरे बाबा रामदेव का योग वाला जो शिक्षक वाला काम है वो कम होता जा रहा है। अब वो जो लाला रामदेव जिस वजह से बोले जाते हैं, अब उनका व्यापार की तरफ उनका मन ज्यादा लगता है, क्योंकि वो जो व्यापारी रामदेव हैं वो अखिलेश सरकार से भी जाके कुछ कंसेशंस ले आते हैं, कुछ कुछ कर लेते हैं, वो उत्तराखंड सरकार से भी कुछ कंसेशन कर लेते हैं, इररिस्पेक्टिव किसी सरकार हो। आपको एक समय याद है ना, वो कहते थे योग से निरो, निरोग, योग करते रहिए आपको कोई रोग नहीं होगा, यही बात करते थे बाबा रामदेव। लेकिन फिर क्या बोल रहे हैं कि अब वो कह रहे हैं कि हर रोग की दवा पतंजलि, अब वो हर रोग की दवा बेचने लगे हैं। एक समय योग से निरोग होने का जो रास्ता दिखाते थे, अब वो हर रोग की रोग की दवा बेचने लगे हैं। वो आपको याद है ना, कोरोना के समय वो कोरोना की भी दवा कॉर्नेल बना के या क्या बना के मंत्री के साथ बैठ के उसका विज्ञापन कर रहे थे। मतलब एकदम से उन्होंने एलोपैथ की पूरी पद्धति को ही नकारने की कोशिश कर दी थी और माखौल उड़ाया था, लेकिन एकदम से उनका हृदय परिवर्तन कल दिखा। एक छोटा सा वो है, वो मैं लगा दे रहा हूं। उन्होंने विपक्ष की अहमियत इन फॉर लोकतंत्र, लोकतंत्र में विपक्ष की अहमियत पे वो बात करते हुए नजर आए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस मुक्त भारत का सपना देखने वालों का अब सपना टूट गया है। ये उन्होंने इस रेफरेंस में कहा कि जो भारत यात्रा है उसमें अच्छा काम ये हो रहा है कि वो युवाओं को आगे ला रही है, इत्यादि इत्यादि।
लोकतंत्र में पक्ष और विपक्ष दोनों जिंदा रहना चाहिए, तभी देश और देश के मुद्दे जिंदा रहेंगे। इसलिए मैं इस यात्रा को ऐसा मानता हूं कि कांग्रेस युवाओं को आगे ला रही है, ऐसा करते रहेंगे तो जो कांग्रेस मुक्त भारत का सपना कुछ लोग देख रहे थे, तो शायद इस यात्रा के बाद कांग्रेस मुक्त भारत का सपना शायद टूट जाए।
ऐसा मुझे लगता है कि बाबा रामदेव भी चूंकि अब वो व्यापारी हो गए हैं और व्यापारी ही सबसे अच्छा, आप स्टॉक मार्केट में देखिए ना, कब स्टॉक बढ़ना है कब घटना है, ये जो हवा का रुख देख के लोग समझते हैं, वही शायद बाबा रामदेव कहीं हवा का रुख तो नहीं पहचान रहे हैं, क्योंकि अगर वो मौसम वैज्ञानिक और सक्सेसफुल मौसम वैज्ञानिक होते हैं तो ये ज़रूर कांग्रेस के लिए और विपक्ष के लिए एक सुखद बात है और बीजेपी के लिए थोड़ी खतरे की घंटी है। अब तीसरी बात कर लें, कितना आजाद? गुलाम नबी आजाद। गुलाम नबी आजाद साहब ने अपनी डेमोक्रेटिक आजाद पार्टी का ऐलान कल कर दिया जम्मू में। ये ठीक एक महीने बाद, 26 को उन्होंने कांग्रेस छोड़ी थी, 26 अगस्त को, 26 सितंबर को उन्होंने पार्टी का ऐलान किया। लेकिन ये नवरात्र का पहला दिन था और इसको जम्मू में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने नई पार्टी की घोषणा और झंडा अंडा उसका नया लोगों प्रेस के सामने पेश किया। इसकी बहुत सिग्निफिकेंट है। एक तो वो नवरात्र के पहले दिन कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं और वो एक वो जो नवरात्र से हिंदुओं का जो एक कनेक्ट है उसको भी ये एड्रेस कर रहे थे। दूसरा, जम्मू में इस बात को उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जम्मू में की। नॉर्मली ऐसा मुझे लगता था कि वो श्रीनगर में करेंगे, लेकिन उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जम्मू में की। तो जम्मू ज़्यादा, मतलब जम्मू आप सब समझते हैं कि बीजेपी का ज़्यादा स्ट्रांग होल्ड है इत्यादि इत्यादि। अब देखिए, अब एक दो तीन चीज़ें असेंबली की समझ लीजिए। जो अब डिलिमिटेशन हो गया है, नया सीमांकन हो गया है, तो इस समय जम्मू कश्मीर असेंबली में 114 सीट हैं, उसमें से 24 सीट पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, जो हमारा कश्मीर जो पाकिस्तान के कब्जे में है, उसके लिए है। जब भी वो हमारे पास आ जाएगा, 24 लोग वहां से एमएलए चुने जाएंगे। अब जो बचे 90, उसमें से 43 जम्मू से और 47 श्रीनगर से एमएलए चुने जाएंगे। दोनों उन्होंने एक और गुलाम नबी आज़ाद साहब ने कल जम्मू कश्मीर के दो का मतलब जो दो डिवीजन है, दोनों को एक साथ आह्वान कर कहा कि एक साथ काम करिए, आप सब लोग एक हैं, अलग अलग की कोई बात नहीं है, इत्यादि इत्यादि। क्योंकि ये भी समझ लीजिए कि जम्मू और कश्मीर कश्मीर का डिवाइड बिल्कुल क्लियर है। जो वैली या जो श्रीनगर है उसमें आबादी ज़्यादा है जम्मू कश्मीर की, टोटल आबादी का ज़्यादा बड़ा हिस्सा वहां रहता है और वो मुस्लिम बाहुल्य है। जम्मू के पास एरिया ज़्यादा है, जम्मू कश्मीर में जम्मू का क्षेत्रफल ज़्यादा है और यहाँ पे जो 43 सीट है उसमें से 30 बिल्कुल डायरेक्टली हिंदू बाहुल्य हैं और ये बेसिकली इधर हिंदुओं का थोड़ा पल्ला भारी रहता है। अब जरा उन्होंने नाम की भी व्याख्या की, उन्होंने बताया कि डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी का क्या मतलब है। मेरे उनका कहना था कि आज़ाद नाम उनका मतलब उनके नाम से नहीं है, इंडिपेंडेंस से है, स्वतंत्रता से, इत्यादि इत्यादि। उन्होंने झंडे का तीन कलर में अपना झंडा किया है, पीला, सफ़ेद और नीला। पीला उन्होंने फिर उसको डिटेल भी बताया, उन्होंने कहा पीला जो है वो क्रिएटिविटी और यूनिटी इन डाइवर्सिटी की को याद करता है, वाइट जो है शांति और सौहार्द का है, गांधी के दर्शन की याद करता है, नीला जो है वो समुद्र और पर्वत की, की सोच की तरह है, उतना ही मतलब गहरा और उतना ऊंचा।
और फ्रीडम टू थिंक है, इस तरह की बातें उन्होंने कही। एक चीज उन्होंने बात, मतलब मुझे वो रोचक लगी, उन्होंने कहा मैं विरोधियों को अपना दुश्मन नहीं मानता और दुश्मन और राजनीतिक विरोधियों के बीच का फर्क मैं समझता हूं और मैं उसी राह पे चलूंगा। लेकिन जब उन्होंने इतने लंबे समय, आधे दशक से ज्यादा कांग्रेस में रहने के बाद जब कांग्रेस छोड़ी, तो कांग्रेस के लिए और राहुल गांधी के लिए स्पेशली जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया था, वो भाषा मेरे ख्याल में बहुत राजनीतिक विरोधी की भाषा तो नहीं लग रही थी। मैं एक चीज कह के खत्म करूंगा, बहुत, मुझे बहुत उम्मीद थी कि शायद गुलाम नबी आज़ाद साहब इन तीन विषयों पे कुछ बोलेंगे, लेकिन वो बिल्कुल साइलेंट हैं। 370 पे वो बिल्कुल साइलेंट। उन्होंने स्टेटहुड की बात, ये बहुत से वो लोग कह रहे हैं कि हम स्टेटहुड, जम्मू कश्मीर का स्टेट अभी यूनियन टेरिटरी है, स्टेटहुड पे कल वो साइलेंट थे। और कश्मीर में कब चुनाव होंगे इस पे भी वो साइलेंट थे। मुझे गुलाम नबी आज़ाद साहब का एक ही बस ख्याल है, कहीं वो उनकी गति अमरिंदर सिंह साहब की तरह ना हो जाए, क्योंकि अगर उनका, उनका अगर मान लीजिए हर एक का अपना अपना वो होता है ना कि भाई मेरा ये ऑब्जेक्टिव है, अगर उनका ऑब्जेक्टिव दिल्ली में बंगला आवंटन हो जाए, वो हो गया है, तब ठीक है। लेकिन ये जान लीजिएगा बीजेपी सरकार है, बंगला आवंटन कितने दिन करेगी, कब तक आप उनके यूज़ के हैं, कब आवंटन या रद्द कर देगी। जब सुब्रमण्यम स्वामी का आवंटन रद्द कर दिया गया घर का एलोकेशन, तो वो एक देखने वाली होगी। दूसरा मुझे लगता है जो कंक्रीट ज़्यादा बड़ी चीज़ है, राज्यसभा की सांसदी तो आपको मिलनी ही चाहिए। अब वो दो महीने में मिलती है, छः महीने में मिलती है, देखने वाली बात होगी। हालांकि बीजेपी का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है इस तरह का कुछ देने का। उत्तर प्रदेश के बारे में बिल्कुल ठीक से मैं कह सकता हूँ, संजय सिंह साहब राजा साहब थे, संजय सिंह साहब उनकी पत्नी को कुछ नहीं मिला। आरपीएन सिंह साहब दूसरे राजा साहब, इनको भी कुछ अभी तक बीजेपी ने नहीं दिया है। इस तरह के तमाम उदाहरण हैं जब बीजेपी ने लोगों को अपने यहाँ ले तो आए हैं बहुत जोर शोर से, लेकिन उसके बाद फिर वही हार्दिक पटेल गुजरात के, तो इस तरह के बहुत से वो हैं। चलिए, गुलाम नबी आज़ाद साहब की नई पार्टी जमहूरियत को और लोकतंत्र को और मजबूत करे, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।